आज हम जानेंगे कि इंडिया में एक एडवोकेट क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। तो क्या प्रैक्टिस के साथ साथ आप जॉब कर सकते हैं? तो नहीं, इंडिया में एक एडवोकेट किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस या फर्म को फुल टाइम ज्वाइन नहीं कर सकते। क्या प्रैक्टिस के साथ साथ आप बिजनेस कर सकते हैं? तो सॉरी, इसका जवाब भी नहीं है। इंडिया में एक एडवोकेट किसी भी बिजनेस को पर्सनली इन्वॉल्व नहीं हो सकते। हाँ, किसी फर्म के वो साइलेंट पार्टनर हो सकते और ऐसे बिजनेस जो स्टेट बार काउंसिल अलाउ करते उसका आप पार्ट हो सकते हैं। क्या प्रैक्टिस के साथ साथ आप पढ़ाई कर सकते हैं? तो हाँ, पढ़ना और पढ़ाना दोनों अलाउड है। अब बिना अपना लाइसेंस सस्पेंड किए पीएचडी और एलएलएम दोनों कर सकते हैं। इसके साथ ही एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से पढ़ा भी सकते हैं, गिवन कि तीन घंटे का जो टाइम फ्रेम है वो एक्सीड ना हो। क्या प्रैक्टिस के साथ साथ आप कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं? तो हाँ, इंडिया में एडवोकेट प्रैक्टिस के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, गिवन कि वो फुल टर्म एम्प्लॉयमेंट के स्कोप में नहीं आए, जैसे कि पार्लियामेंट्री बिल्स रिव्यू करना, क्वेश्चन पेपर सेट करना, बुक्स एडिट करना, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में पढ़ाना, ये सारी चीज़ें।